नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपकी Apni Pathshala पर। मैं हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में एक ऐसी खबर पर चर्चा करने के लिए जिसका अंदेशा बहुत पहले ही हमने अपने सेशंस में दे दिया था। हमने एक सेशन किया था आज से आ, कुछ समय पूर्व इनके बारे में, और उस खबर में हमने कहा था, लगभग 19 जुलाई का यह सेशन है, कि चीन के विदेश मंत्री जो है वो गायब हो चुके हैं और उनके पीछे एक लड़की का होना बताया गया था। हालांकि लड़की को तो सॉफ्ट टारगेट बना के पेश किया गया है, खेला कुछ और ही है जो आज के सेशन में हम बताएंगे। फिलहाल खबर यह आ रही है, इनका नाम क्विंग गैंग है, ये विदेश मंत्री हुआ करते थे, इनको इनके पद से पहले तो हटाया गया और हटाने के बाद में फिर इनको पूरी तरह से गायब कर देने के बाद में इनकी रहस्यमयी मौत हो चुकी है। आप खबर देख रहे हैं, पहले गायब और अब रहस्यमयी मौत। चीनी पूर्व विदेश मंत्री की मौत से उठे सवाल, बड़ा ही विषय है। ऐसा क्या हुआ? चीन के विदेश मंत्री की मौत हुई, साथ ही साथ पता चला है कि चीन के रक्षा मंत्री की भी मौत हो चुकी है। दो मंत्रियों को पद से पहले हटाया गया, हटाने के छह महीने के भीतर भीतर दोनों को खत्म, दुनिया से गायब कर दिया गया। गजब का इंटरेस्टिंग सेशन है, आज के सेशन में चर्चा करेंगे क्विंग गैंग के बारे में, कारण समझेंगे और बताएंगे। देखिए, याद कर लीजिएगा, मैंने आपको ये पूरा सेशन आज से बहुत पहले भी किया है जिसमें बताया था कि इनको अंडरग्राउंड कर दिया गया था। क्विंग गैंग को हटा करके ग्वांग वी को इनके स्थान पर फिलहाल विदेश मंत्री बनाया गया है। क्विंग गैंग से जुड़ी हुई खबरें फिलहाल सुर्खियों में इस प्रकार से हैं। China's Xi goes full Stalin with purge, यानी कि शी जिनपिंग अब बिल्कुल स्टालिन अंदाज में काम कर रहे हैं। स्टालिन रूस के नेता हुआ करते थे, सोवियत रूस के, जो अपने खिलाफ किसी को पाते थे या किसी को वादा खिलाफी करते हुए पाते थे तो उसे मौत की सजा दे देते थे। तानाशाही का एक आलम यूएसएसआर के अंदर लंबे समय तक रहा। वैसा ही मॉडल फिलहाल के लिए शी जिनपिंग ने अपना रखा है। शी जिनपिंग ने चाइना के अंदर जो मिसिंग है क्विंग गैंग, इनका सुसाइड या टॉर्चर के बाद मौत हुआ है, ऐसी रिपोर्ट वर्ल्ड मीडिया के अंदर फिलहाल के लिए छप रही है। डिटेल से बताएंगे, लेकिन उससे भी पहले एक जरूरी जानकारी, जरूरी जानकारी यह है कि इसी चैनल पर रोज शाम सवा पांच बजे आप लोगों की एक बेहतरीन क्लास हमारे द्वारा ली जा रही है स्टैटिक जीके के ऊपर, जिसके अंदर पॉलिटी के बेहतरीन क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करा रहा हूं, डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ, बहुत अच्छी समझाइश के साथ। आप भी जरूर पहुंचिएगा, इसी चैनल पर है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और जिन्हें उन क्वेश्चन से पहले लगता है कि उन्हें थ्योरी पढ़नी चाहिए, थ्योरी के लिए मेरा फाउंडेशन बैच चल रहा है Apni Pathshala एप्लीकेशन पर। मात्र वन ट्रिपल नाइन में चार subject, economy, history, geography, polity, detail में बिल्कुल फुल बोर्ड के साथ आपको उपलब्ध हो जाता है। आप जाकर उसे एक्सेस कर सकते हैं। नाम रुद्र जीएस फाउंडेशन बैच है, कुछ ही समय के लिए ओपन है, फिर इसकी प्राइसेस बढ़ा दी जाती हैं एज यूजुअल, यानी कि हम इसको बंद कर देते हैं।
अब एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको यहां पर बता दूं, किसी को अगर यह लगता है कि नहीं वो इसको ना पढ़ के केवल नोट्स पढ़ सकता है, तो उसके लिए हमारे द्वारा नोट्स भी उपलब्ध करा दिए गए हैं। हमारे इन क्लासेस के हैंड रिटन नोट्स पूरी तरह से हिंदी और इंग्लिश मीडियम में उपलब्ध हैं। आप उन्हें घर पर 3000 पेजेस का पूरा बंडल हैंड रिटन नोट्स का आपको विद कुरियर, इंक्लूडिंग कुरियर, मात्र वन ट्रिपल नाइन में छह बुक्स के सेट के साथ घर पर डिलीवर किया जा रहा है। अगर आप चाहें तो अपने घर पर भी इन नोट्स को मंगा सकते हैं। कहां पर होगा यह सब, तो इसके लिए आपको Apni Pathshala एप्लीकेशन, जिसका लिंक कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया गया है, वहां पर उपलब्ध है। चर्चा करते हैं, आज से लगभग चार महीने पहले 19 जुलाई को हमने एक खबर की थी जिसमें बताया था कि चीन के विदेश मंत्री गायब हुए हैं और टीवी एंकर को हमने एक कारण भी बताया था और हमने बताया था कि जो क्विंग गैंग नाम के विदेश मंत्री हैं इन्हें हटा करके वांग वी को वापस से विदेश मंत्री बिठाया गया था। वांग वी कई जगह देखे भी गए थे। क्विंग गैंग और वांग वी, वांग वी ज्यादा बड़े विश्वस्त हैं, क्विंग गैंग कम विश्वस्त है, यही कहा जा सकता है। चाइना ने अनाउंस किया था अपने डिफेंस मिनिस्टर को भी हटाना इनके जस्ट बाद में, और ये जो डिफेंस मिनिस्टर थे जिनका नाम था ली शैंगफू, इन्हें भी पद से हटा दिया गया था। हमने इस पर भी सेशन किया था कि चीन ने अपने रक्षा मंत्री को भी पद से गायब कर दिया है। अब फिलहाल चर्चा निकल कर आती है कि चाइना जिन्हें हटा रहा है उनके लिए बिल्कुल स्टालिन अंदाज में काम कर रहा है। खबरें निकल कर आती हैं कि क्विंग गैंग फिलहाल मृत पाए गए हैं, उनको या तो टॉर्चर किया गया है या उनको जहर दिया गया है, जो भी है, या उन्होंने सुसाइड किया है, कुछ भी हुआ है, फिलहाल के लिए ही इज नो मोर, ऐसा सुर्खियों के अंदर विदेशी मीडिया के अंदर छप चुका है। ठीक है साहब, कई अधिकारी गायब हुए और उनके पीछे जानकारी निकल कर आई कि इन्हें यातना देकर मारा गया। क्विंग गैंग आखिरी बार इंडिया भी आए थे, जिस समय ये भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब के साथ भी देखे गए थे। इनके बारे में जबकि जब इनके विदेश मंत्रालय के प्रवक्ताओं से पूछा गया कि साहब उनके बारे में कोई जानकारी क्यों नहीं देते, जुलाई में भी पूछा गया था, तब ये झिड़क करके प्रवक उसको पत्रकार को भगा दिए थे कि भागो यहां से, हम नहीं बताएंगे तुम्हें, हमसे बार बार एक ही प्रश्न पूछ करके परेशान कर रहे हो। फिर एक मीडिया में खबर निकल कर आई जिसमें कहा गया कि प्यार का चक्कर है बाबू, प्यार का चक्कर है, तो इनके पीछे एक और मोहतरमा का नाम निकल कर आया कि इन विदेश मंत्री का एक मैडम के साथ चक्कर चल रहा था। वो मैडम जो है एक पत्रकार हैं। द टाइम्स नामक ब्रिटिश अखबार ने इस बारे में जानकारी देते हुए कहा था कि टीवी की एक पत्रकार है फ्यू जियोन्तियाई जियोतियान, फ्यू जियोतियान के साथ इनका अफेयर था। फ्यू जियोतियान के एक बच्चा भी है, उस बच्चे के साथ फोटो डाल करके फ्यू जियोतियान ने इन मंत्री महोदय के साथ भी अपनी फोटो डाली थी, जिसके चलते यह लगाया गया कि इनकी संतान ही है वो। ठीक है साहब, ये सब बातें भी न्यूज मीडिया के अंदर चलती रही, क्योंकि फ्यू जियोतान के साथ में ये जो क्विंग गैंग है इनके इंटरव्यूज भी काफी ज्यादा मीडिया पर चलते रहे हैं।
अच्छा, ये जो फ्यूजियोतान है ये असल मायने में पत्रकार तो हैं, चीनी पत्रकार हैं, लेकिन ये वेस्ट की समर्थक मानी जाती हैं। कहा जाता है कि चीन के जो वेस्टर्न कंट्रीज के साथ रिलेशंस हैं, फ्यूजियोतान उसमें एक बहुत बड़ा रोल कंट्रीब्यूट करती हैं। फ्यूजियोतियान के बारे में कहा जाता है कि ये काफी बड़ी इन्फ्लुएंसर हैं, चाइना के अंदर इनकी नागरिकता है और ये विदेशों में university of Cambridge, Peking university, इन सबसे पढ़ी हुई हैं। इन्होंने जब बच्चे के साथ तस्वीर साझा की थी तो इन्होंने इन मंत्री के साथ भी तस्वीर साझा की थी, जिसके बाद से ही मंत्री महोदय गायब बताए गए हैं। कहा जाता है फ्यूजियोतान जो है वो इटली और यूके की काफी खास है। इसी के चलते कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के अंदर फ्यूजियोटान के नाम पर एक गार्डन भी बनाया गया था इस पत्रकार के सम्मान के अंदर। ठीक है साहब, चीनी विदेश मंत्री गायब हैं, दावा किया जा दावा किया है अमेरिका के एक मीडिया हाउस पॉलिटिको के द्वारा। अब चर्चा निकली कि क्या केवल एक महिला के लिए इनको गायब कर दिया गया? तो देखिए, कहा यह जा रहा है कि जिस अस्पताल में इनको पाया गया वो अस्पताल इनका मिलिट्री अस्पताल है, जहां पर केवल हाई प्रोफाइल लोगों के इलाज के लिए लोगों को ले जाया जाता है। अखबार ने यह खबर निकाल करके छाप दी। अखबार ने खबर निकाली स्टालिन से मिलती हुई और कहा कि जिनपिंग इन दिनों स्टालिन अंदाज में शुद्धिकरण अभियान चला रहे हैं। पहले स्टालिन के बारे में मैं बता दूं, अगर आप नहीं जानते हैं तो सोवियत रूस के एक बहुत बड़े नेता हुए हैं। 1924 से उन्नीस तक जब तक वो मर नहीं गए तब तक वो पद पर रहे। जैसे आजकल पुतिन लंबे समय से रशिया के ऊपर राज कर रहे हैं, ऐसे स्टालिन का राज हुआ करता था। और स्टालिन को अपनी सत्ता के विरोध में, ये थे स्टालिन, इनको अपनी सत्ता के विरोध में जो भी लगता था उसे ऑफिस समेत उड़ा देते थे। लोगों का यह कहना था कि ये मा, मानसिक रूप से पागल हैं शायद, इस वजह से ये विरोधियों को खत्म ही कर देते हैं, मरवा ही देते हैं, इसलिए इनको कोल्ड ब्लडेड मर्डरर की संज्ञा भी दी जाती थी। ठीक है, अब आते हैं बात के ऊपर कि ऐसा क्या है जिसकी वजह से शी जिनपिंग स्टालिन अंदाज में काम कर रहे हैं। तो अब तार जोड़े गए तो पता चलता है कि ये जो फ्यूजियोटान करके जो पत्रकार है ना, ये वेस्ट की फेवर वाली पत्रकार है। इस पत्रकार के साथ तो केवल बहाना था नाम जोड़ने का, असल मायने में क्विंग गैंग के साथ चर्चा यह निकल कर आई कि उसने अमेरिका को चीन के न्यूक्लियर सीक्रेट्स बेचे हैं। इन दिनों चीन के द्वारा न्यूक्लियर वेपन्स की संख्या 2030 तक डबल करने का लक्ष्य लिया गया है। इतना ही नहीं, जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं उनकी संख्या को बढ़ाने का भी एक बड़ा टारगेट लिया गया है। यानी न्यूक्लियर सेक्टर में चीन बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। ऐसी स्थिति में चीन के द्वारा रॉकेट फोर्स भी बनाई जा रही है। कहा जा रहा है क्विंग गैंग ने रक्षा मंत्री ली शांगफू के साथ मिलकर और रॉकेट फोर्स के कमांडर लियू युचाओ के साथ मिलकर के इनके सीक्रेट्स अमेरिका को बेच दिए थे। अब बेच दिए या नहीं बेचे ये तो ईश्वर जाने, लेकिन बेच दिए थे ऐसा ये कह रहे हैं। और सुनिए, ये बात शी जिनपिंग को कैसे पता चली? तो रूस के डिप्टी विदेश मंत्री हैं रुडेनको, रूस के डिप्टी विदेश मंत्री ने खुफिया जानकारी शी जिनपिंग को दी थी। तो अब देखो, रूस ने जानकारी शी जिनपिंग को पहुंचाई, शी जिनपिंग को अपने मंत्रियों पर इसकी वजह से डाउट हुआ और शी जिनपिंग ने डाउट होते ही इन सबको इनके पदों से गायब कर दिया। आप सोचो, चाइना का न्यूक्लियर एक्सपेंशन और इंप्लीफिकेशन को लेकर के यूएस और ग्लोबल काफी चिंता में है और उनका मानना है कि चाइना कुछ बहुत बड़ा न्यूक्लियर के साथ कर रहा है, यानी कि ये अपने वॉर हेड्स बढ़ा करके बिल्कुल अमेरिका यूएसएसआर स्टाइल में जबरदस्त तरीके से बढ़ाया जा रहा है। अच्छा, इस बात में सत्यता कैसे है? जुलाई में यह गायब हुआ था, कौन? ली गैंग। इसके साथ में यू शांगफू जो है वो भी गायब हुआ। साथ में ये जो ल्यू नामक व्यक्ति था, कौन सा, जो कि ये था ना ल्यू यूचाओ, जो कि इनका रॉकेट का कमांडर था, ये भी गायब हुआ। शी जिनपिंग ने पूरी की पूरी टीम को ही बदल दिया। तो इससे यह शक ज्यादा हो गया कि न्यूक्लियर फोर्स के लीडरशिप को शी जिनपिंग ने जब पूरी तरह से चेंज किया है, इसका मतलब इन्हें अपनी टीम पर शक हुआ था कि इन्होंने कहीं ना कहीं से कोई ना कोई मामला लीक किया है। खबरें निकल कर आई कि चाइना का एंटी करप्शन इन्वेस्टिगेटर जो है उसके द्वारा टारगेट किया गया है रॉकेट फोर्स को, टारगेट किया गया रॉकेट फोर्स को, यानी चेक किया गया कि रॉकेट फोर्स से कोई खबर बाहर निकल कर आई है। मतलब आप सोचकर देखिए कि शी जिनपिंग ने अपने ऊपर डाउट, केवल डाउट भर से कि इन्होंने कुछ ना कुछ मामला गड़बड़ किया है, अपने विरोधियों को मिटा दिया। थैंक गॉड कि आप और हम लोकतंत्र में रहते हैं। क्या हाल है उन देशों का जहां पर विरोधियों को ऐसे खत्म कर दिया जाता है, और तो और किसी को पता भी नहीं चलता, कानों कान खबर भी नहीं लगती। खैर, फिलहाल के लिए ये तो एक हमारे लिए न्यूज ही है, बाकी तो दुनिया जाने कि इसमें क्या है। कुछ का कहना है कि शी जिनपिंग को उनकी लोकप्रियता पसंद नहीं आ रही थी, जो भी है, लेकिन अच्छा तो नहीं है। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी आपकी जो राय है इस विषय पर आप जरूर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और आज शाम को पांच बजे हमारी फ्री इस जो क्लासेस चल रही हैं आपकी इसी यूट्यूब चैनल पर, उन पर जरूर पहुंचें। और हमारा फाउंडेशन बैच अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो रुद्र बैच में एडमिशंस ओपन कर दिए गए हैं। मात्र वन ट्रिपल नाइन में चारों सब्जेक्ट एकदम बेसिक फाउंडेशन से बहुत डिटेल स्टडी के साथ उपलब्ध कराए जा रहे हैं। कुछ ही समय के लिए ओपन है, आप अगर जल्दी एंट्री ले पाए तो ठीक है, अदरवाइज विद इन सेवन डेज हम इन एडमिशंस को क्लोज कर देंगे। Thank you so much.